शिवलिंग पर इस वक्त चढ़ाएंगे जल तो मिलेगा कई गुना ज्यादा लाभ, भोले बाबा खुशियों और पैसों से भर देंगे झोली। अगर आप चाहते हैं कि आपको पूजा का सही और पूरा फल मिले तो शिवलिंग से जुड़ी ये गलतियां भूलकर भी न करें। अगर आप शिवलिंग पर इस समय जल अर्पित करते हैं तो आपको कई गुना अधिक फलों की प्राप्ति हो सकती है। तो यहाँ जानिए शिवलिंग पर जल चढ़ाने का सही समय और नियम। भगवान शिव का अति प्रिय मास सावन शुरू हो चुका है। इस पूरे महीने भक्तगण महादेव की उपासना में लीन रहते हैं। हिंदू धर्म में सावन माह का काफी महत्व है। कहते हैं इन दिनों भोलेनाथ मां पार्वती के साथ धरती पर भ्रमण करने आते हैं। ऐसे में जो भी भक्त पूरे सावन माह सच्चे मन से शिव की आराधना करते हैं, उनकी हर मनोकामना पूर्ण हो जाती है। सावन में किए गए पूजा के फल में शिव शंकर कुंवारी कन्याओं को मनचाहा वर, शादीशुदा लोगों को सुखी दाम्पत्य जीवन, निसंतान दंपतियों को संतान सुख का आशीर्वाद देते हैं। सावन में नियमित रूप से शिवलिंग पर जल चढ़ाने से घर परिवार में सुख समृद्धि बनी रहती है। लेकिन शिवलिंग पर जल चढ़ाते समय कई बातों का ध्यान रखना बेहद जरूरी है, वरना आपको शुभ फलों की प्राप्ति नहीं होगी। शिवलिंग पर जल अर्पित करते समय इन बातों का रखें ध्यान। शिवलिंग पर शंख से जल नहीं चढ़ाना चाहिए। शिवलिंग पर केवल जल चढ़ाएं, उसमें कोई भी सामग्री न मिलाएं। शिवलिंग पर जल हमेशा तांबे के लोटे से ही अर्पित करें, लोहे या स्टील बर्तन का प्रयोग न करें। कभी भी पूर्व दिशा की ओर मुंह करके जल न चढ़ाएं। उत्तर दिशा की ओर मुख करके शिवजी को जल अर्पित करना शुभ माना गया है। शिवलिंग पर खड़े होकर नहीं बल्कि बैठकर ही जल चढ़ाएं। तांबे के बर्तन से शिवलिंग पर दूध भूलकर भी अर्पित न करें।